हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel my hobby is gardening में दोस्तों। और दोस्तों आप लोग कैसे हैं? सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, यही उम्मीद है मेरी। और सभी स्वस्थ मस्त रहें, अपनी gardening में व्यस्त रहें। और अब हैप्पी दिवाली भी आ गई है, उसकी भी तैयारी में मस्त रहें। और आज अहोई आठे हैं, उसके लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी सभी प्या, प्यारी बहनों को। अहोई आठे की ढेर सारी शुभकामनाएं। और ये देखिए लीव्स इसकी येलो हो जाती हैं, पता नहीं पानी इसको कितना चाहिए, देते रहते हैं फिर भी। इनकी सबकी सफाई करनी है अभी, बहुत काम है गार्डन में, लेकिन कुछ नहीं हो पा रहा है काम, समझ में भी नहीं आ रहा कहाँ से स्टार्ट करें, कहाँ पे ख़त्म करें। तो आज कुछ गार्डन के काम करने जा रहे हैं। तो वही आपके साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ चीज़ें हैं जो हमारे ये विंटर्स के प्लांट्स होते हैं उन्हीं के बारे में है। जो हमारे ओल्ड गार्डनर्स हैं उनको तो सब सब कुछ पता होता है, तो वो अपने उस हिसाब से काम कर लेते हैं। लेकिन जो हमारे न्यू गार्डनर्स हैं या जो न्यू न्यू gardening का शौक़ आया है, वो अपनी gardening करना चाहते हैं या विंटर्स के प्लांट्स ला, लगाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, ताकि उनके गार्डन में क्या है वो अच्छे से प्लांट्स डेवलप होंगे। इसलिए तो प्लीज़ ध्यान से देखिएगा, पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। और अगर कुछ समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं जो भी कुछ हो, और मैं पूरी तरह से बताने की कोशिश कर करूँगी आप लोगों को कि सब चीज़ें अच्छे से समझ में आए, ताकि जो हमारे न्यू लोग हैं वो वो भी अच्छे से अपनी gardening कर सकें। और ये सारे मेरे कटिंग से ही तैयार हुए प्लांट्स हैं। ये धनवर्जिया का है, इसमें बहुत ही खूबसूरत से बहुत ही खूबसूरत से पर्पल से फ्लावर्स आते हैं जो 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 कि बहुत सुंदर लगते हैं। और ये हमने अपना कचनार का प्लांट तैयार किया है कटिंग से, इसमें भी बहुत ही प्यारे येलो फूल आते हैं। चलिए आपके साथ में वो इम्पोर्टेंट पार्ट भी शेयर कर देते हैं। अब ये देखिए एक्सोरा में भी कलियां बनने लग गई हैं सब। ये देखिए हर हर एक पे आएगी इस तरह से, जितनी होती हैं उस पे आती हैं कलियां।
और ये हमारा वो शीड है उसका फोर ओ क्लॉक का। इसको ऐसे कहीं भी आप डाल दीजिए मिट्टी में, ये अपने टाइम पे आ जा, आ जाएगा, प्लांट निकल के आ जाएगा। और ये देखिए, आप लोगों के साथ मैंने ये प्लांट्स अपने शेयर किए थे, लेकिन वीडियो में तो आवाज़ थी, पर जब प्रीमियर पे ये वीडियो चल रहा था तो उसमें आवाज़ नहीं है, तो पता नहीं आवाज़ कहाँ गई, कैसे गई, ये तो मुझे खुद समझ नहीं आया, क्योंकि मैंने जब वीडियो चेक किया तो उसमें तो हमारी आवाज़ आ रही है, अच्छी खासी आवाज़ है। और चलो छोड़ो, अब मैं फिर से इसी के बारे में इम्पोर्टेंट, ये हमारे विंटर्स के जो प्लांट हैं इनको हम अपने गार्डन में लेके आते हैं और फिर ये छोटी-छोटी पौधे ही होती हैं, तो हम उस समय ही अभी लेके आते हैं, फिर अपने गार्डन में इन, इनको हम लगाते हैं। लेकिन एक चीज़ का बहुत ही ज़रूरी इम्पोर्टेंट पार्ट है कि हमारे प्लांट में अच्छी सी ग्रोथ हो। जितनी अच्छी हमारे प्लांट्स की ग्रोथ होगी उतनी ही अच्छी हमारे गार्डन में ब्लूमिंग होगी। तो हमें बहुत अच्छी ब्लूमिंग अगर अपने प्लांट्स में चाहिए तो उसके लिए भी हमें एक इंपॉर्टेंट पार्ट है जो हमें इन प्लांट्स पे करना पड़ता है, जिससे कि हमारे प्लांट्स जो जो है बहुत अच्छे हो जाते हैं। इसलिए वही चीज़ आपके साथ में शेयर कर, करने जा रहे हैं। तो आप लोग दे, देखिएगा प्लीज़ ध्यान से। अभी मैंने मैंने क्या काम किया है। मैंने तो काम अपना स्टार्ट कर दिया था और मैंने काम कर भी लिया है। फिर मुझे ध्यान आया कि इस पे वीडियो भी मैं डाल दूं, ताकि जो हमारे बिगनर्स हैं, जो अभी अभी या gardening स्टार्ट की या स्टार्ट करने वाले हैं, विंटर्स के प्लांट अपने गार्डन में ऐड करने वाले हैं, तो उनके लिए अच्छा हो जाएगा। देखिए हमने क्या काम किया है। ये देखिए, ये हमारी जितने भी एक्सपेंडेड फ्लावर थे, ये देखिए उसके साथ में ये अच्छा सा न्यू फ्लावर, पर लेकिन ये झुक गया है, ये भी मेरा कट गया है। ये देखिए सारे फ्लावर्स मैंने कट किए हैं, ये देखिए हैं, ये देखिए गजानिया का था, ये ये गजानिया के फ्लावर्स हैं जिनको मैंने हटा दिया है, क्योंकि जब भी कोई फ्लावर स्पेंड हो जाए तो उसको हमें रिमूव करना है, ठीक है। अगर हमारे प्लांट्स हेल्दी ग्रोथ भी ले लिए हैं तो भी हमें रिमूव करना है, ओके। और ये देखिए, ये हमने पिटूनिया के भी निकाल दिए। पिटूनिया के हमें कहाँ से हमें कट करना है, ये देखिए, ये फ्लावर है, फ्लावर के पीछे ये देखिए लीव्स हैं, लीव्स के पीछे ये जहाँ से ये हमारा स्टार्ट है। चलिए दिखाते हैं आपको दोस्तों, ये जैसे फ्लावर हमारा यहाँ से है ना, तो हम यहीं से इसको कट कर देंगे। यहाँ से ही अगर हम सिर्फ इसको फूल को हटाएंगे तो उसमें क्या होगा, पीछे साइड में जैसे जैसे ये भाग है ना, फिर यहाँ पे शीट बनने स्टार्ट हो जाएँगे। अगर आप सिर्फ फूल हटाएँगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे शीट पॉट हमारा बनना स्टार्ट हो जाता है। और अगर शीट पॉट बनने लगता है ना तो प्लांट्स की ग्रोथ रुक जाती है, प्लांट फिर वो ध्यान अपनी शीट पे देता है। इसलिए हमें क्या करना है, जहाँ से ये है ऐसे यहाँ से हमें कट करना है, ठीक है। इस तरह से ये मैंने सारे देखिए डेंथस के भी मैंने कट किए हैं और ये भी हमारा गजानिया का ही है। ये देखिए नीचे से हमें इसी प्रकार से ये हमारे डेंथस है ना, डेंथस को, को भी देखिए आप, यहाँ से हमें कट करना है। यहाँ से फिर क्या होगा, नए किले आ जाएँगे। ये देखिए ये है जै, जैसे ये है। अब हम जब इसको हम कट जब देंगे तो हम यहाँ से दे देंगे, पूरा ही कट हम देंगे। ऐसे ये हाथ से नहीं तो तोड़ना है, हाथ से तोड़ने से ये चीज़ ना हार्ड होती है, तो इसलिए हाथ से मत काटिएगा, छोटी कैंची ले लीजिए या फिर कुछ भी लीजिए। ये देखिए हम तो इससे कट कर किए हैं। चलिए आपको मैं करके दिखा देती हूँ एक। ये देखिए ये यहाँ से है तो इसको बिल्कुल यहाँ से ही हमने कट दिया, ठीक है। ये देखिए फूल के साथ ये देखिए पूरा यहाँ से हमने कट कट दिया। ये देखिए जहाँ से था वहीं से मैंने इसको कट मारा। तो अब यहाँ से जहाँ पे लीव्स हैं यहाँ से नए किले आएँगे। ऐसे ही हमें ये पिटूनिया में भी करना है। पिटूनिया में देखिए जैसे ये हमारा फ्लावर स्पेंड हो गया, ठीक है। स्पेंड हुआ फ्लावर हम कहाँ से हम कट करेंगे, ये जहाँ से है वहीं से हम इसको ऐसे कट कर देंगे, ठीक है। कट करके हम इसको निकाल लेंगे। अब क्या होगा, यहाँ पे जो ये लीफ है यहीं पे न्यू किला आ जाएगा। और अभी हम स्टार्टिंग में अपनी इन प्लांट्स में अगर फ्लावरिंग ना लें, अच्छी ग्रोथ चाहते हैं तो इनमें फ्लावरिंग हमें अभी नहीं लेनी है। जो बड्स बन रही हैं उनको अगर हम कट कर देंगे तो नीचे से और ज़्यादा किले आएँगे और ज़्यादा ब्रांचेस आएँगी। जितनी ज़्यादा ब्रांचेस आएँगी उतनी ही, उतना ही घना आपका पौधा हो जाएगा। और जब हमारा ये देखिए पौधा जब हमारा घ, घ, घना होगा ना तो उसमें तो उसमें ब्लूमिंग भी खूब आएगी, अच्छे से उसमें फिर ब्लूमिंग आएगी। तो इ, तो इसलिए आप लोग इस चीज़ का ख्याल रखें। अपने प्लांट्स को अभी फ्लावरिंग के चक्कर में उसको अच्छी ग्रोथ करने से रोकते हैं हम लोग, क्योंकि जब फूल निकलता है तो हम लोगों को लालच आता है फूल देख के, मन करता है कि फूल निकला है तो इसे खिलने दें, अच्छा ल, ल, लगता है ना देखने में। लेकिन हम इस समय का जो हमारा लालच होता है वो हमारे प्लांट्स की ग्रोथ को रोक देता है। इसलिए अभी फ्लावरिंग ना लें, 10-15 दिन की बात है, 10-15 दिन बाद अगर आप फ्लावरिंग लेंगे तो बहुत अच्छे से ब्लूमिंग होगी, आपका पूरा पॉट भर जाएगा। और जितना ज़्यादा पॉट भरता है उतनी ही ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। और इनकी जब भी सॉइल तैयार करें बड़ी अच्छी से तैयार करें। जब इसकी सॉइल तैयार करेंगे वो भी आपके साथ में शेयर करेंगे कि हमें सॉइल मीडिया कैसे तैयार करनी है। और ये देखिए इतनी सारी मैंने कटिंग की है, अगर इनको मैं कट नहीं करती तो ये हमारे प्लांट्स की एनर्जी लेते रहते, इससे हमारे प्लांट्स की ग्रोथ और भी रुक जाती। अब एनर्जी मेरे पास जितनी है उतनी ही तो हम दे देंगे। अब जिस साइड भी हम एनर्जी देंगे तो दूसरी साइड में हमारी एनर्जी देने की कैपेसिटी कम हो जाएगी या फिर बिल्कुल ही हमारी एनर्जी ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए हमें ये काम अपने विंटर्स के प्लांट्स पे ज़रूर करने हैं। और सभी लोग अपने घर में ये विंटर्स के प्लांट्स लगाइए, ब्लूमिंग पाइए, खूब सारी ब्लूमिंग आती है। चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल हुई होगी। अगर हुई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए okay friends, bye bye. Video देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।